Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल Do Maths with Poonam में आज हम जिस टॉपिक पर डिसकर्शन करने वाले हैं वो है नंबर सिस्टम यह एक ऐसा टॉपिक है जो हर तरह के competitive exams में पूछे जाते हैं तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं आज हम नंबर सिस्टम से related दो कोशन सॉल्फ करने वाले हैं तो यह है सबसे पहला कोशन If the sum of a number and its square is 240, what is the number? सो इसे सॉल्फ करते हैं Let the number be x नंबर को हम x लेते हैं तो according to the question, x square plus x is equal to 240 अब next चो step होगा वो होगा x square plus x minus 240 is equal to 0 अब हम इस step के बाद इसको factorization करेंगे factorization मतलब ऐसा एक number लेना होगा जिसे into करने से हमारा 240 आए और plus minus करने से 1 आए तो यहां 15 और 16 है वो दो numbers इसको into करेंगे तो 240 आएगा और plus minus करने से 1 आएगा जैसे कि यह तो हमारा next step जो बनता है वो होगा x plus 16 और x minus 15 तो x का value यहां पर 2 है minus 16 and 15 तो हम सिर्फ positive numbers ही लेंगे तो इसमीज हमारा जो answer है वो है x is equal to 15 तो चलिए अब हम second question solve करते हैं तो दूसरा question है तो दूसरा question है तो दूसरा question है the difference of two numbers is 11 and one-fifth of their sum is 9 so what are the numbers यह है question तो चलिए अब हम इसे solve करते हैं let the two numbers be x and y दो numbers को हम x और y लेते हैं according to the question सबसे पहला जो equation बनेगा वो होगा difference of two numbers मतलब x minus y is equal to 11 second equation बनेगा one-fifth of their sum means x plus y का one-fifth which is equal to 9 next हमें इन दोनो equation को एक साथ solve करना है तो जब हम इसको एक साथ solve करेंगे तो हमारा y का value निकलेगा 17 तो y का जब value 17 निकल चुका है तो अब हम इससे x का value easily निकाल सकते हैं कोई भी equation आप use कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहापर x minus y यूज किया है तो y के जगा पर हम 17 लिखेंगे तो इससे हमारा जो x का value है वो निकल जाएगा which is 28 so the numbers are 28 and 17 तो ऐसे ही number system से related और कई questions आने वाले videos में मैं आपके साथ discussion करती रहूँगी तो इसके लिए आप मेरे इस channel पर बने रहिए इसे like करे, share करे और subscribe जरूर करे और comment में बताएं कि आपको कौन से question का solution चाहिए so as parents prepare करते रहिए and don't give up